खैर एक शेयर में को और भी पता करना होगा। मारुति आप किरण जब इसके चार्ट खोल के रखिएगा। शरद मेरे साथ जुड़ रहे हैं, थोड़ी देर पहले आपको अजय केमिकल शेयर्स के बारे में बता रहे थे, वो उसका यूके या फिर मैं लूँगा यूरोप से जो कनेक्शन है इंडिया का, वो आपको एक बार अच्छे से समझा देंगे। शरद जरा बताइएगा ये केमिकल स्टॉक्स में आखिरकार हो क्या रहा है?
जी बिल्कुल, यूरोपियन प्लस वन स्ट्रैटेजी पे हम लोग फोकस कर रहे हैं और यहाँ पे जो है इम्पैक्ट दिख सकता है कि जो केमिकल इंडस्ट्रीज एसोसिएशन यूके की है उन्होंने अपडेट दी कि 40 परसेंट जो कंपनीज है यूके के, जो केमिकल कंपनीज है उनकी सेल्स में गिरावट देखने मिलेगी। अब ये तीसरी तिमाही जो कैलेंडर ईयर 2022 के इन आंकड़ों के ऊपर है और चौथे तिमाही पे भी जो है सेल्स पे गिरावट देखने मिलेगा। अब इसके कारण क्या होगा, ऑफकोर्स एनर्जी कॉस्ट और रॉ मटेरियल कॉस्ट में बढ़ोतरी हुई है और सप्लाई चेन की इशूज़ हो रही है, लेकिन इम्पैक्ट Indian Chemical Companies को जो है एक पॉजिटिव होने वाला है क्योंकि वो एक टाइप से एक नई ऑल्टरनेट ऑप्शन बन सकती है आगे जाते हुए जहाँ पे एक्सपोर्ट्स कर पाएँ। अब ग्लोबली मार्केट शेयर देखें केमिकल्स का तो लगभग 15 परसेंट यूरोप से है और 6 परसेंट सिर्फ इंडिया से है, तो एक इंपॉर्टेंट जो है आप कह सकते हैं कि एक विंड बनता है आगे जाते हुए जहाँ पे इंडिया जो है और ज़्यादा केमिकल एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज़ कर सकती है। और हाल ही में अनुपम रसायन का भी जो एक इंपॉर्टेंट अपडेट आया है जहां पे कंपनी को दो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स मिले हैं यूरोपियन क्रॉप प्रोटेक्शन कंपनी के लिए। पहले जो थी वो यूरोप में ऑर्डर देती थी, अब जो है वो इंडिया को ऑर्डर दे रही है। और हमने जो है आईएफएल सिक्योरिटीज़ की जो है एक रिपोर्ट में देखी कि जहां पे जो परसेंटेज ऑफ एक्सपोर्ट्स होती है जो सबसे ज़्यादा यूरोप से आ रही है उनके पांच अहम कंपनियां में सबसे पहले नवीन फ्लोराइन आता है, उसके बाद S R F, G F C L, Deepak nitrite और आखिर में अनुपम रसायन।
बिल्कुल, तो ये तो एक इंटरेस्टिंग रिपोर्ट हमारे लिए केमिकल स्पेस पर लेकर आया है कि भारतीय कंपनियों का एक्सपोर्ट किस तरह से बढ़ा है, यूरोप में कितना है और वहां से अब किस तरह की सिचुएशन पैन आउट होती हुई दिखाई दे रही है। शुक्रिया शरद इस पूरी इंफॉर्मेशन के लिए, रिपोर्ट कंपाइल करने के लिए। लेकिन
तो लेके आइए, केमिकल स्टॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट है इस समय। रिपोर्ट्स ये आ रही हैं कि यूरोप के Chemical Sales में अच्छी खासी गिरावट है। आप अगर इस तरह के स्टॉक्स लेके आए जो पीआई इंडस्ट्रीज हो गया, आपका इंसेक्टिसाइड्स हो गया, आईपीएल इंडिया पेस्टिसाइड हो गया, बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स जो यूरोप को एक्सपोर्ट करते हैं, आपको उन स्टॉक्स के ऊपर नज़र बनानी है कि उनमें कहीं किसी तरह की कमजोरी ना आए, क्योंकि इनका तो बिजनेस ही स्पेशलिटी केमिकल और एग्री केमिकल्स के एक्सपोर्ट का है। अगर इनके क्लाइंट्स कमज़ोर हो रहे हैं तो ये स्टॉक्स भी नीचे आ सकते हैं। ये ये देखिए आपके पास ग्राफिक्स आ गए। Q3 में UK Chemical Companies की बिक्री घटी है। आ, हमारे साथ संजीव हैं क्या? ओके, संजीव है नहीं, लेकिन हम इस मैटर को और डिटेल में आपको बताएंगे कि अगर यूरोप में केमिकल कंपनियों को टेंशन हो रही है, बिक्री में गिरावट है 40% तक की, तो यहाँ बैक होम उनके जो एक्सपोर्टर्स हैं उनको भी हो सकती है। तो ये चार्ट्स पे आप ज़रूर रखें।
ये तो हो गई बात। एक बार निफ्टी बैंक निफ्टी लेके आते हैं, कुछ नहीं तो 15-20 मिनट हो चुके हैं बाजारों खुले। देखना ये कि यहाँ से सेलिंग आ रही है या प्रॉफिट टेकिंग आ रही है। मिड कैप्स तो नीचे आ रही हैं, मिड कैप इंडिसेस नीचे हैं, लेकिन निफ्टी में तेजी बढ़ी है, 170 पॉइंट हो गई।
विक्स और कूल ऑफ हुआ, अठारह के नीचे चला गया।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो मिड कैप क्यों नीचे आ रहा है?
तो आज इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट बात है जो आप अभी बात बता रहे हैं। एक तो क्या है ना, जो हैवी वेट है, जिनकी वेटेज ज़्यादा है इंडेक्स में, टिपिकली उनके अंदर बाइंग हुई है पिछले दो दिन में। कल की अगर आप क्लोजिंग को बहुत गौर से देखेंगे ना तो आपके डिक्लाइंस ज़्यादा थे, उसके बावजूद निफ्टी।